अगर आप एक mileage वाली मोटरसाइकिल जिसमें कि शौक भी पूरे हो सके, जो कि फंक्शनल भी हो और ऐसी जो कि बिल्कुल लो मेंटेनेंस हो और एक ऐसी भरोसेमंद कंपनी से आ रही है जिसका नाम है हीरो, लेने की कोशिश कर रहे हो, तो ये एक प्रोडक्ट है जो कि न्यू ही है अभी मार्केट में। इसको बोलते हैं Passion X-Tec और इस Passion X-Tec में बहुत सारे टेक हैं। जैसे कि अगर स्टार्ट में करूँ तो सबसे अच्छी जो इसके अंदर चीज़ मुझे लगी वो है इसकी एलईडी हेडलैम्प्स। और जो ऊपर देख रहे हो ये एक रिफ्लेक्टर हेडलैम्प है, नीचे वाले दो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हैं। तो फर्स्ट इन दी सेगमेंट ये एलईडी टेक्नोलॉजी लेके आए हैं इस वाले सेगमेंट के अंदर बेसिकली। और अगर इस मोटरसाइकिल को पूरा मैं देखूं, जैसे मेरी हाइट 5'11 है तो ये फुल साइज मोटरसाइकिल है, कोई छोटी या बड़ी नहीं है। रोड प्रेजेंस देख लूं तो कुछ ऐसा लगेगा मेरे ऐसा बंदा, हल्का सा हल्का सा मैं बैंड हो रहा हूँ क्योंकि मेरी हाइट मतलब 5'11 है। अगर कोई 5'5 है या फिर 5'6 है तो वो प्रॉपर तरीके से इसके अंदर चला जाएगा। ऐसी स्ट्रेट इसकी पोजिशन है, जो राइडिंग पोजिशन है, तो काफ़ी कंफर्टेबल है राइड के अंदर। ये bike हमारे पास है दो दिनों से और हम इसको चला रहे हैं, काफ़ी चला चुके हैं, इसलिए इतना सारी मैं बातें बता पा रहा हूँ आपको। तो कुछ स्टाइलिंग इस मोटरसाइकिल की ऐसी है कि इसके अंदर ना बड़े बड़े तो व्हील्स मिल जाते हैं, जिनका की साइज़ है 80 118, यानी कि 18 इंच के ये व्हील्स हैं। और इसमें जो हमारे पास वेरिएंट है ये डिस्क ब्रेक वाला है, इसके अंदर ड्रम ब्रेक वाला भी आता है। तो रेट सबसे लास्ट में मैं डिस्क्लोज करूंगा। बाकी जो शॉकर जो सस्पेंशन है, क्योंकि हमारे पास ये मोटरसाइकिल दो दिनों से है, तो ये ना जो इसकी फ्रंट सस्पेंशन है मेरे को तो काफ़ी अच्छी लगी। ऐसा लगता है जैसे एयर सस्पेंशन हो, काफ़ी काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी सॉफ्ट है और पता नहीं चलता है कि छोटे मोटे गड्ढे जो हैं वो कब से पार हो जाते हैं। एक चीज़ तो इसके अंदर मानने वाली है। अब इससे थोड़ी सी ऊपर चलता हूँ ना, तो ये जो फेस है इसका एक्चुअली ये बहुत ही अट्रैक्टिव बना रखा है इस बारी हीरो ने। और ये जो एक्सट्रैक्ट वाला जो वेरिएंट बना है, जैसे ये लोगो यहाँ पे आ गया और ये हल्की सी इसके अंदर विंड स्क्रीन आ गई छोटी सी। अगर इसके हम टर्न इंडिकेटर्स ऑन करें तो ये हेलोजन टर्न इंडिकेटर्स इसके अंदर मिलते हैं। जैसे कि ये एक्सट्रैक्ट है ना, तो उसके अंदर जो टेक है वो यहाँ पे भी शो होता है, जो कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इस बारी काफ़ी ब्यूटीफुल, काफ़ी नाइस बना रखा है, क्लीन है और डिजिटल स्क्रीन है पूरी की पूरी। यहाँ पे देखिए ये फ्यूल गेज है जो राउंड सा दिख रहा है, ये आपकी स्पीड आ गई, ये आपके ओडो रीडिंग आ गई, यहाँ पे एवरेज आ गई, यहाँ पे आपकी जो मेन जो वो है आपके ट्रिप वगैरह, ट्रिप वन ट्रिप टू, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। अगर इसके मोड्स देखते हैं तो देखिए ये ट्रिप वन ट्रिप टू, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही है। यहाँ पे आपकी एवरेज आ जाती है, ये फ्यूल आ गया। उसके बाद जो इसकी कीज़ हैं कुछ इस टाइप की मिलती हैं, बिल्कुल सिंपल एंड सोबर। यहाँ पे ये लग जाता है इसका की। हैंडल जो है, हैंडल का साइज 22 mm और ये काफ़ी हाई रेज है, तो जब मैं इसके ऊपर बैठता हूँ तो काफ़ी अच्छा लगता है। हैंडल के बाद ही यहाँ पे आता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बटन, जो कि फ्यूल एफिशिएंसी में बहुत ज़्यादा कामयाब है। इसको बोलते हैं आई थ्री एस। ये इंजन कट ऑफ स्विच होता है, जो कि आप जब रेड लाइट पर खड़े होंगे तो रुक जाएगा। अभी वो चला के दिखाऊंगा मैं आपको तो पता चलेगा। फिर ये यहाँ पे सेल्फ का बटन आ गया है। इसी के बाद ही इस तरफ यहाँ पे हॉर्न और ये टर्न इंडिकेटर्स, हाई लो लाइट यहाँ पे पासिंग। उसके बाद ही एक छोटा सा प्यारा सा यहाँ पे 10 लीटर कैपेसिटी का ये फ्यूल टैंक है और इसकी जो mileage है ना, जब मैं बताऊँगा होश उड़ जाएँगे, जो कि हमें पता चला, हमने तीन लीटर पेट्रोल इसके अंदर डलवाया था, उसके अंदर हमने इसको चलाई और हम तो धन्य हो गए भाई, इतनी अच्छी mileage इस मोटरसाइकिल की, अभी बताऊँगा वो। टेन लीटर का फ्यूल टैंक है और ये जो सीट है, ये सोफा सीट इसके अंदर दे रखी है। मेरे को तो काफ़ी कंफर्टेबल लगी, मैंने भी ये मोटरसाइकिल बहुत देर तक चलाई। उसके बाद में ये जो सीट है ये स्टिच है यहाँ से और ये डुअल फैब्रिक से लैस है, तो मतलब यहाँ पे कोई और सा फैब्रिक है, यहाँ पे कोई और सा फैब्रिक है और इसकी जो ग्रिप है ना ये बहुत बढ़िया है। और ये कंफर्टेबल सीट के पीछे ही ना ये ग्रैब रेल है और ये भी काफ़ी प्रोमिनेंट ग्रैब रेल है, जैसी पैशन के अंदर दिखती थी वैसा कुछ इतना ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल न्यू, लेकिन हाँ ये है कि ये वाले मॉडल के अंदर काफ़ी चीज़ें क्रिस्प एंड क्लीन कर दी हैं। जो टेल लाइट है वो अगर आप देख पा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त डे लाइट है, तो ये हेलोजन टेल लैंप है, बट ये डुअल शेडेड है, मतलब ये पहले ट्रांसपेरेंट कलर का इसके ऊपर कवर है, उसके अंदर रेड कलर की टेल लाइट है। यहाँ पे नंबर प्लेट लाइट आ जाती है और ये आ गया आपका नंबर प्लेट का स्पेस। अब इसका ना साउंड सुनते हैं, कैसा साउंड है। ये commuter bikes होती हैं रोजमर्रा की जिंदगी के लिए, आपको जब ज्यादा mileage चाहिए और ले लो बिल्कुल जीरो मेंटेनेंस चाहिए, वो वाली मोटरसाइकिल होती है। साउंड इसका ऐसा है कुछ, थ्रॉटल देता हूँ तो साउंड कुछ इस टाइप का है क्योंकि commuter मोटरसाइकिल है। अब देखो ये जो स्टाइलिंग है यहाँ से हल्का बहुत चेंज किया हुआ है जहाँ तक मेरे को लग रहा है, और ये जो है ना इसके ग्राफिक्स वगैरह नए आ गए हैं, जो पेंट की जो क्वालिटी है वो भी इम्प्रूव हो गई है। उसी के जस्ट नीचे जो साइलेंसर है ये डुअल टोन के अंदर हो गया है, तो यहाँ पे मैट ब्लैक और यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक आ गया। रेड कलर के एक्सेंट के साथ में एक शॉकर आ गया है यहाँ पे। पीछे जो है ड्रम ब्रेक ही मिलती है इसके अंदर। शॉकर के बाद यहाँ पे है पिलियन के लिए फुटरेस्ट, जिसका साइज काफी अच्छा है, काफी प्रोमिनेंट है। उसके बाद अगर ये बॉडी की ये जो लाइनिंग देख लेना तो एक फ्लो के अंदर आ रही है। यहाँ पे लिखा हुआ एफ आई, क्योंकि फ्यूल इंजेक्टेड इंजन है ये। और फिर यहाँ पे आ जाती है एक्स टेक की ब्रांडिंग। सबसे अच्छी चीज़ मुझे पता है क्या लगी, ये जो ब्लैक और क्रोम का जो इसके अंदर कॉम्बिनेशन बना रखा है ना, ये काफ़ी क्यूट सा लग रहा है यार, है ना। और क्यूट सा क्या लग रहा है, देखो इस सेगमेंट की अगर हम मोटरसाइकिल की बात कर रहे हैं ना, तो इसमें जितनी चीज़ें मिल जाएं इन पैसों में, क्योंकि bike में सिर्फ डिस्क ब्रेक का ही एक छोटा सा फर्क है, तीन हज़ार रुपये का, एक सतहत्तर हज़ार रुपये की मोटरसाइकिल है थोड़ा पाँच छः सौ ऊपर नीचे, और एक अस्सी हज़ार रुपये की मोटरसाइकिल है थोड़ा पाँच छः सौ ऊपर नीचे। डिस्क ब्रेक का ही है बस, एक में ड्रम ब्रेक मिलेगी सस्ती वाली में, महंगी वाली में डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। ये इंजन ने एक वक्त में रेवोल्यूशन क्रिएट कर दिया था, क्योंकि एक तो ये परफॉर्मेंस वाइज इस कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी अच्छा टॉर्क निकाल देता है। दूसरी चीज़ ये जो इंजन है ना ये mileage बहुत अच्छी निकालता है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने जब इस bike को ट्राई किया, टेस्ट किया, और वैसे भी ट्राइड एंड टेस्टेड है, हमने तो दो दिन बस ऐसे ही चला ली इसको, तीन लीटर पेट्रोल डलवा के, तो ये अपने कंसोल के अंदर दिखा रहा था कि हमें मिली है एवरेज सिटी दिल्ली के अंदर 70 टू 75 ऐसा दिखा रहा था, लेकिन मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि अगर 10 किलोमीटर कम भी कर लेना उसमें से तो 60 टू 65 की mileage तो ये हमें सिटी के अंदर दिखा रहा है। अब सोचो मैं कहीं हाईवे वाईवे चला जाऊँ, किसी बाईपास वाईपास पे चला जाऊँ और स्पीड रखूँ लो, हल्की हल्की सी स्पीड पे मैं जाऊँ तो ये बहुत ज़्यादा mileage दे देगी। अगर मैं इसको खींच के चला लूँ तो 55 के आसपास तो दे ही देगी, अगर मैं फुल थ्रॉटल दे के चलाऊँ तो mileage के अंदर तो ये बाप ऑफ द मोटरसाइकिल है। mileage बहुत अच्छी है इसकी इस कैटेगरी की मोटरसाइकिल के अंदर। इन मोटरसाइकिलों को जब डिजाइन किया जाता है ना तो फ्रंट सस्पेंशन रखी जाती है थोड़ी सी सॉफ्ट और रेयर रखी जाती है थोड़ी सी स्टिफ, क्योंकि पीछे हमें बैग भारी भरकम बैग लेके चलना है, काम कर रहे हैं तो फैमिली बिठानी है, तो इस वजह से पीछे वाले को थोड़ा सा ज़्यादा मतलब स्टिफ यानी कि टाइट सस्पेंशन दी जाती है। मेरे को तो बेटर लगा, मेरे को कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई इस मोटरसाइकिल में। और जब मैं इस bike को राइड कर रहा था ना तो सबसे अच्छी चीज़ क्या थी कि मैंने अपने फ़ोन को ब्लूटूथ से इस डिवाइस में कनेक्ट कर दिया था, तो ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाता है, इसके अंदर कुछ ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन हाँ ये है कि जब आप ये फ़ोन आपकी जेब में रखा हो और जब कॉल या मैसेज आएगा तो वहाँ पे अलर्ट आ जाएगा। ये बहुत अच्छी चीज़ लगी कि बार बार अगर किसी ऐसे कॉल सेंटर का कॉल आ रहा है तो मुझे बार बार रुक के फ़ोन निकालने की जरूरत नहीं पड़ रही। एक चीज़ और दिखा दूँ, इसके अंदर काफ़ी सारे और भी फीचर हैं, जैसे कि साइड स्टैंड कट ऑफ का फीचर आ गया, यहाँ पे टर्न टर्न इंडिकेटर्स की लाइट आ गई, यहाँ पे मेल फंक्शन की लाइट आ गई, यहाँ पे हाई लो जो लाइट होती है वो आ गई, ठीक है, यहाँ पे न्यूट्रल की लाइट आ गई। और ये अगर आई थ्री एस ऑन करते हैं हम और bike स्टार्ट होती है तो आई थ्री एस की लाइट है, और यहाँ पे लो फ्यूल इंडिकेटर भी है। अभी छोटे मोटे फीचर तो इन ऐसी वाली कैटेगरी की मोटरसाइकिल के अंदर होनी चाहिए जिससे कि काफी ज्यादा एक्सीडेंट हो रहे थे आज की डेट में। वो क्या है कि जब मैं ये मोटरसाइकिल स्टार्ट करता हूँ, मैं चलने वाली पोजिशन पे हूँ, बाई चांस मैं मेरा स्टैंड खुला है या फिर मैं बंद करना भूल गया तो ये बंद हो जाएगी। तो इसमें side stand engine cut off switch है, ये बहुत अच्छा फीचर है। उसके बाद एक और फीचर है जो कि काफ़ी सिनेरियोज के अंदर काम आ जाता है, वो है मोबाइल चार्जिंग का फीचर। आपके पास अगर बड़ी डेटा केबल है तो यहाँ पे ये यूएसबी पोर्ट है, यहाँ पे यूएसबी लगाइए, बड़ी डेटा केबल अपनी पॉकेट में रख लीजिए, वरना यहाँ पे या फिर यहाँ पे एक मोबाइल होल्डर लगा लीजिए। अब इस सेगमेंट में अगर चेन ओपन हो ना तो वो यूजलेस होती है। तो इस चेन कवर से क्या होता है, जो एंड टू एंड तक कवर है ना, इससे ये वो फायदा होता है कि एक तो चेन की मेंटेनेंस कम हो जाती है, गंदी नहीं होती, जंग नहीं लगता, पानी नहीं जाता उसके अंदर, तो काफी सारे फायदे होते हैं इसके। अब ये जो bike है ये हमें mileage दे रही थी बहुत ज्यादा, तो मैं भी बहुत ज्यादा अमेज था कि जब पेट्रोल के प्राइसेस इतने ज्यादा बढ़ रहे हैं तो हमें ऐसे प्रोडक्ट पे ज़्यादा स्विच होना चाहिए अगर हमें अपनी बेसिक नीड्स को निपटाना है। अगर शौक है तो बातचीत अलग है। इस सेगमेंट की bike ना लोड लेने के लिए भी बनाई जाती है, तो इसमें ना लोड वोड की पिकअप विकअप की कोई कभी प्रॉब्लम नहीं आती। तो इनफैक्ट की जब मैं इसको चला रहा था तो ये ऐसे करके लेती पिकअप, ये देखो, मतलब लिटरली ये उठती है मोटरसाइकिल, ये व्हीली पॉपअप करती है। अगर मैं इसको ऐसे दोनों पैर ऊपर रख के एक बारी और अगर इसको टॉर्क देखने की कोशिश करूं, क्योंकि टॉर्क है 9.75 के आसपास जो पांच हजार रुपये में मिलता है, लेकिन फिर भी देखते हैं एक बारी, 3 2 1 स्टार्ट। देखा <laughs> तो है तो सही, bike के अंदर दम है। अगर तीन लोग भी बैठते हैं इस bike पे, अच्छे से ये उठा सकती है उनका वेट। वेट उठाने में इस मोटरसाइकिल को कोई प्रॉब्लम नहीं है। रोड प्रेजेंस अगर देख लें तो रोड प्रेजेंस कुछ ऐसी सी लगेगी, है तो वैसी सेम कैटेगरी की मोटरसाइकिल, लेकिन जो रोड प्रेजेंस है वो ऑसम है। और ऑसम इस सेगमेंट में क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि इस सेगमेंट में जो मोटरसाइकिल्स आती हैं वो देखिएगा, गौर कीजिएगा इस बात को, वो बहुत पतली पतली सी होती हैं। बट इस सेगमेंट की ज़्यादातर बाइकों से इसके अंदर सबसे ज़्यादा फीचर्स हैं, जैसे कि एलईडी हेडलैम्प, डिजिटल कंसोल और ये जो आई थ्री एस का फीचर है। अब ये आई थ्री एस का फीचर क्या होता है, देखिए ये है आई थ्री एस का बटन। और ये आई थ्री एस हीरो की अपनी टेक्नोलॉजी है, पेटेंटेड, और ये बाकी और कंपनीज भी यूज़ कर रही हैं लेकिन अलग-अलग नाम से। तो ये ऑफ है। ऑफ में क्या होगा कि जब आप bike चला रहे हैं, जैसे कि मैं चला रहा हूँ और मैं चलाता हूँ और यहाँ पे आ जाती है रेड लाइट, ठीक है, तो ये स्टार्ट ही रहेगी। लेकिन अगर मैं इस बटन को ऑन पोजीशन पे कर दूं तो अब देखना कि मेरा फ्यूल कितना बच सकता है। देखा, bike हो गई ना बंद एकदम से, जैसी मैंने खड़ी करी। तो क्या है कि जब ये मैं खड़ी कर दूंगा एक रेड लाइट पे जाके या फिर मैं कहीं रुक रहा हूँ तो इंजन अपने आप ही शट डाउन हो जाएगा अगर मैं भूल भी रहा हूँ तो। अब चाहे रेड लाइट कितनी देर की है या कितना ही ट्रैफिक लगा हुआ है और मैं रुका हुआ हूँ तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट जब मैं क्लच दबाऊंगा, ये देखना, तो bike अपने आप स्टार्ट हो गई। क्लच दबाते ही अपने आप bike स्टार्ट हो गई है। मेरे को सेल्फ हेल्प की बटन दबाने की जरूरत नहीं पड़ी और मैं फिर गियर डाल के ये निकल जाऊंगा। तो इन सब छोटे मोटे फीचर्स से ना एक ये फर्क आ जाता है कि जो इंजन है वो घिस घिसेगा कम, तो मेंटेनेंस लो हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये जो फ्यूल है उसकी इकोनॉमी यानी कि mileage वो बढ़ जाएगी, क्योंकि आप ज़्यादा स्टार्ट ही नहीं कर रहे हो इंजन को। जैसे दिल्ली एनसीआर है तो इसमें तो ट्रैफिक इतना होता है, जहाँ पे भी आप रोकोगे इंजन अपने आप बंद हो जाएगा। ये एक मॉडर्न फीचर है आज की डेट में। अब देखिए ऐसी bike के अंदर पॉइंट्स ऑफ इंप्रूवमेंट बताने बहुत मुश्किल है, क्योंकि ऑलमोस्ट इन्होंने सतहत्तर हज़ार रुपये या अस्सी हज़ार रुपये के अंदर एक बहुत ही अच्छा पैकेज निकाल रखा है। बस मेरी तरफ से एक पॉइंट ऑफ इंप्रूवमेंट ये हो सकता है कि ये जो हेडलाइट है ये थोड़ी सी और क्रिस्पियर ब्राइटर हो जानी चाहिए। लेकिन एक मैं बात बताऊं आपको, जब ये bike खड़ी होती है ना तो ये जो इसके डीआरएल है ये बहुत ही खूबसूरत तरीके से दिखते हैं, आगे से अच्छा गेटअप आता है। और रात को ये जो लाइट है व्हाइट कलर की जलती है, तो ऐसा लगता है कि कोई मॉडर्न और कोई हाई फाई महंगी bike है। देखिए इस bike में ना बहुत सारे ऐसी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो कि इस सब चीज़ों को मिलने के बाद एक मोटरसाइकिल बनती है। बट अगर उनको कुछ हो जाता है अगले पाँच साल में तो हीरो ने इस bike के साथ पाँच साल की वारंटी भी दी है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये सब इतना आर एन डी का पार्ट होता है कि वारंटी कितने साल की देनी है, वो क्यों? क्योंकि ये उस कंपनी की bike है जो कि वर्ल्ड्स नंबर वन कहलाती है और इंडियन मार्केट के अंदर 21 सालों से राज कर रही है। हीरो तो खैर हम सभी जानते हैं, पहले हीरो होंडा था, अब ये हीरो हो गया, अलग अलग हो गया। तो गाइज ये है एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि रोज़ ऑफिस ले जा सकता है, ला सकता है, किसी भी काम को खेतों में चला सकते हैं इसको, बहुत ज़्यादा कच्चे रास्तों में नहीं, लेकिन हाँ खेतों वेतों में चल जाती हैं। और हाईवे पे तो चली जाएगी। तो हाईवे, खेत, ऑफ़िस, सिटी, एक ये प्रॉपर सा एक पैकेज है जो कि mileage बहुत अच्छी निकाल के देगा। हमारा काम था आपको ये वीडियो बना के दिखाना, आपका काम है लाइक सब्सक्राइब शेयर कर जाना। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलने वाला हूं, तब तक के लिए keep watching, keep rocking, king Indian, bye bye.